कि दिरियम मंत्री बंडल के मेरे सईयोगी स्रिमान प्यूश गोहिल जी नारायन राने जी बेहन दर्शना जर्दोश जी उद्योग और फैशन जगत के सभी साथ ही हद करगा और खादी की विशाल प्रमपरा से जुड़े सभी उद्यमी और मेरे मुनकर भाई बेहनो यहाँ प्रस्तित सभी विशेश महानुभाव देवी और सज्जनो कुछी दिन पहले भारत मंडपम का भव्य लोकार्पन किया रहा है आप मैंसे बहुत लोग हो हैं पहले भी यहां आते थे और टेंट में अपनी दुनिया खड़ी करते थे अब आज आपने बदला हुआ देश्ट देखा हो गया है और आज हम इस भारत मंडपम में नेशनल हैंडलूम डे राश्ट्रिय हद करगा दिवस मना रहे हैं भारत मंडपम की इस भव्यता में भी भारत के हजकरगा उद्योग की अहम भूमी का है पुरातन का नूतन से यही संगम आज के भारत को परिभाशित करता है आज का भारत लोकल के प्रती वोकल ही नहीं है बलकि उसे ग्लोबल बनाने के लिए वैश्वीक मंच भी दे रहा है थोड़ी देर पहले ही मुझे कुछ बुनकर साथियों से बातीत करने का आउसर मिला है देश भर क्याने को हैंडलूम क्लस्टर में भी हमारे बुनकर भाई भेन दूर दूर से हां आये हैं हमारे साथ जुड़े हैं मैं आप सभी का इश्विशाल समारों में रदे से स्वागत करता हूं मैं आपका अभिनंदन करता हूं साथिव अगस्त का यह महिना क्रांती का महिना है यह सबाएं आजहादी के लिए दिये गए हर बलिदान को याद करने का है आज के दिन स्वदेशी आंदोलन की शुरुवात हुई थी स्वदेशी का यह भाव सिर्फ विदेशी कपड़े के बहिश्कार तक सिमित नहीं था बलकि यह हमारी आर्थिक आजहादी का भी बहुत बड़ा प्रेरक था यह भारत के लोगों को अपने बुनकरों से जोडने का भी अभियान था एक बड़ी वज़े थी कि हमारी सरकार ने आज के दिन को नेशनल हैंडलूम डे के रुप में मनाने का फैसला लिया था बीते वर्षों में भारत के मुनकरों के लिए भारत के हैंडलूम सेक्टर के विस्तार के लिए अभुद्पुर्व काम किया गया है स्वदेशी को लेकर देश में एक नई क्रांती आई है स्वाभाविक है कि इस क्रांती के बारे में लाल किले से चर्चा करने का मन होता है और जो पंद्रह अगस बहुन पास में हो तो स्वाभाविक मन करता है कि ऐसे विश्वव कि वहां चर्चा करूं लेकिन आज देश बरके इतने बुनकर साथ ही जुड़े हैं तो उनके समख्ष उनके परिश्रम से भारत को मिली सभलता का बखान करते हुए और सारी बात यहीं बताने से मुझे और अदिग्गर्व हो रहा है साथियों हमारे परिधान हमारा पहनावा हमारी पहचान से जुड़ा रहा है यहां भी देखिए भाती भाती के पहनाव और देखते ही पता चलता है यह बहां से होंगे वह यहां से होंगे वह इस सिलाके से आए होंगे यहने हमारी एक विवित्ता हमारी पहचान है और एक प्रकार से हमारी विवित्ता को सेलिब्रेट करने का भी अउसर है और यह विवित्ता सबसे पहले हमारे कपड़ों में नजर आती है देखते ही पता चलता है कुछ नया है कुछ अलग है देश के दूर सुदूर छेत्रों में रहने वाले हमारे आदिवासी भाईबेंच लेकर बर्फ से ढके पहड़ों तक विश्तार प्रवा है वो लोग तो दूसरी तरफ समिद्री त्रट से जिंदी की उज़ारने वारे लोग वहां से लेकर के मरुस्थल तक और भारत के मैदानों तक परीधानों का एक खुब्सुरत इंद्र धनूश हमारे पास है और मैंने एक बार आगरे किया था कि कपड़ों की जो हमारी विवीदता है उसको सुचिवद्द किया जाए इसका संकलन किया जाए आज भारतिय वस्त्र सिल्पकोश के रूप में यह आज मेरा वो आगर यहां फली भूत हुआ देखकर के मिझे विशेश आनंद हो रहा है सात्यों यह भी दुर्भागे रहा कि जो वस्त्र उद्योग पिछली सताब्दियों में इतना ताकतवर था उसे आजादी के बाद फिर से ससक्त करने पर उतना जोर नहीं दिया गया हालत तो यह थी कि खादी को भी मरना सन्न स्थिती में छोड़ दिया गया था लोग खादी पहने बालों को हीन भावना से देखने लगे थे 2014 के बाद से हमारी सरकार इस्थिती और इस सोच को बदलने में जुटी है मुझे याद है मन की बात कारकम के शुरुआती दिनों में ही मैंने देश से खादी का कोई ना कोई सामान खरिदने का निवेदन किया था उसका क्या नतीजा निकला इसके हम सभी साक्षी है पिछले नव वर्षों में खादी के उत्पादन में तीन गुना से अधिक की वृद्धी हुई है खादी के कपड़ों की विक्री भी पाँज गुना से अधिक बढ़ गई है देश विदेश में खादी के कपड़ों की दिमांड बढ़ रही है मैं कुछ दिनों पहले ही पैरिस में वहां एक बहुत बड़े फैशन ब्रैंड की सीयों से मिला था उन्होंने भी मुझे बताया कि किस तरह विदेश में खादी और भारती हैंडलूम का आकरशन बढ़ रहा है साथियों नव साल पहले खादी और ग्रामेद्योग का कारोबार पचीस हजार तीस हजार करोड रुपिय के आस्पास ही था आज ये एक लाग तीस हजार करोड रुपिय से अधित तक महुच चुका है पिछले नव वर्षों में यह जो अतिरित एक लाग करोड रुपिय इस सेक्टर में आए हैं यह पैसा कहां पहुचा है यह पैसा मेरे हद करगा सेक्टर से जुड़े गरीब भाई बहनों के पास गया है यह पैसा गावों में गया है यह पैसा अधिवास्चों के पास गया है और आज जब नीति आयों कहता है ने कि पिछले पांस साल में साड़े तेरा करोड लोग भारत में गरीबी से बहार निकले हैं वो बहार निकालने के काम में इसने भी अपनी भूमी का आदा की है आज वोकल्फ और लोकल्ड की भावना के साथ देशवासी स्वदेशी उत्पादों को हातों हात खरिद रहे हैं यह जन अंदोलन मन गया है और मैं सभी देशवास्यों से एक बार फीर कहूंगा आने वाले दिनों में रक्षाबंदर का परवाने वाला है गणेश उत्षवारहा है दशरा दिपावली दुरगा पुजा इन परवों पर हमें अपने स्वदेशी के संकल्प को दोहराना ही है और ऐसा करके हम अपने जो हस्त सिल्पी हैं अपने बुनकर भाई बैन हैं हद करगा की दुनिया से जुड़े लोग हैं उनकी बहुत बड़ी मदद करते हैं और जब राखी के त्योहार में रक्षा के उस परव में मेरी बहन जो मुझे राखी बांती है तो मैं तो रक्षा की बात करता हूँ लेकिन मैं अगर उसको उपहार में किसी गरीब मां से हाथ से बनी हुई चीज देता हूँ तो उस मां की रक्षा भी मैं करता हूँ साथ्यों मुझे इस बात का संतोष है कि टेक्स्ट्राइल सेक्टर के लिए जो योजनाय हमने चलाई है वो सामाजिक न्याय का भी बड़ा माध्यम बन रही है आदेश भर के गावों और कश्मों में लाखों लोग हद करगे के काम से जुड़े हैं इनमें जादातर लोग दलीत पिछडे पस्मांदा और आदी समाजी समाज से आते हैं बिते नव अरसों में सरकार के प्रयासों ना सिर्फ इने बड़ी संख्या में रोजगार दिया है बलकि इनकी आए भी बड़ी है बिजली पानी गैस कनेशन स्वच्छ भारत जैसे अभियानों का विलाप सबसे जादा वहां पहुंचा है और मोदी ने उन्हें गारंटी दी है मुप्त राशन की और जब मोदी गारंटी देता है तो उसका चूला 365 दिन जलता ही जलता है मोदी ने उन्हें गारंटी दी है पक्के घर की मोदी ने इन्हें गारंटी दी है पांच लाख रुप्य तक के मुप्त राश की हमने मूल सुविधाओं के लिए अपने बुनकर भाई और बहनों को दसकों का इंतजार खत्पक किया है साथियों सरकार का प्रयास है कि टेक्स्टाइल से जुड़ी जो परंपराएं है वे ना सिर्फ जिंदा रहे बलकि नए अवतार में दुनिया को आकरशित करें इसलिए हम इस काम से जुड़े साथियों को और उनकी पढ़ाई प्रश्रिक्षन और कमाई पर बल दे रहे हैं हम बुनकरों हस्तसिल्फियों के बच्चों की आकाश्र को उडान देना चाहते हैं बुनकरे को बच्चों को स्कील ट्रेनिंग के लिए उन्हें टैस्ट्राइल इंस्टिटूट्स में दो लाख रुपिय तक के स्कॉलर्शिप मिल रही है पिछले नव वर्सों में 600 से अधीक हैंडलूम क्रॉस्टर विक्सित किये गए हैं इनमें भी हजारों बुनकरों की ट्रेनिंग दी गई है हमारी लगातार कोशिश है कि बुनकरों का काम आसान हो उत्पादक्ता अधीक हो क्वालिटी बहतर हो डिजाइन नित्य नूतन हो इसलिए उन्हें कॉम्पूटर से चलने वाली पंचिंग मशीने भी उपलब्द कराई जा रही है इससे नए नए डिजाइन तेजी से बनाये जा सकते हैं मोटर से चलने वाली मशीनों से ताना बनाना भी आसान हो रहा है ऐसे अनेक उपकरण एसी अनेक मशीने बुनकरों को उपलब्द कराई जा रही है सरकार हद करगा बुनकरों को रियायती दरों पर कच्चा माल यानि धागा भी दे रही है कच्चे माल को लाने का खर्ज भी सरकार महन करती है मुद्रा युज्रा के माद्यम से भी मुणकरों को बीना गारंटी का रण मिलना संभव हुआ है साथियों मैंने गुज्रात में रहते हुए बर्सों मेरे मुणकर साथियों के साथ समय बिताया है आज मैं जहां से सांसद हूँ काशी उस पूरे क्षेत्र की अर्थववस्ता में भी हैल्लूम का बहुत बड़ा योगदान है मेरी अक्सर उनसे मुलाकाद भी होती है बात्चित होती है इसलिए मुझे धर्ती की जानकारी भी रहती है हमारे मुनकर समाज के लिए बहुत बड़ी चुनोती रहा है कि वो प्रोडक्त बना लेता है लेकिंसे बेचे लेक लिए उन्हें सप्लाइचेन की दिक्कत आती है मार्केटिंग की दिकत आती है हमारी सरकार उन्हें इस समस्याभी से भी बाहर निकाल रही है सरकार हाथ से बने उत्पादों की मार्केटिंग भी जोर दे रही है देश के किसे ना किसी कौने में हर रोज एक मार्केटिंग एक्जिबेशन लगाई जा रही है भारत मंडपम की तरह ही देश की अनेक शहरों में प्रदसनिस्तल आज निर्मान किये जा रहे हैं इसमें दैनीक भत्ते के साथ ही निशुल्ड के स्टॉल भी मोहिया कराये जाता है और आज खुशी की बात है कि हमारी नई पीड़ी के जो नवजवान है रहे हैं जो नय नए श्टार्ट उपसा रहा हैं श्टार्ट आपकी दुनिया के लोग भी मेरे होनहार भारत के युओं हला कि हध्करघा से बनी कि शीजे थे थिमूर कि हमारे कौटेज इंडिसिट ppeनी उसके लिए अनेक नई नई टेक्निक नई नई पैटरंस उसके मार्केटिंग के नई नई पर होता है अनेक स्टार्ट अप्स आजकल इस दुनिया में आए हैं और इसलिए मैं उसके भविश्य को एक नयापन मिलता हुआ देख रहा हूं आज बन डिस्ट्रिक मन प्रोड़क्ट योजरा के तयत हर जिले में वहां के खास उतवादों को प्रमोट किया जा रहा है देश के रिल्वेस्टेशनों पर भी ऐसे उतवादों की विक्री के लिए विशेश टॉल बनाए जा रहे हैं हर जिले के हर राज्य के हस्तसिल्प हद करगे से बनी चीजों को प्रमोट करने के लिए सरकार एकता मौल भी बनवा रही है एकता मौल में उस राज्य के हस्तकला उत्पाद एक छट के नीचे होंगे है इसका भी बहुत बड़ा फाइदा हमारे हैंडलूम सेक्टर से जुड़े भाई बहनों को होगा आप ऐसे किसी को अगर गुजरात में स्टेची ऑफ यूनिटी देखने का उसर मिला होगा तो वहां एक एकता मौल बना हुआ हिंदुस्तान के हस्तसिल्पियों द्वारा बन अगद्ध होती है तो टुरिस्ट वहां जो आता है तो एकता का अनुभव भी करता है और उसको हिंदुस्तान के जिस कोने की चीज चाहिए वहां से मिल जाती है ऐसे एकता मौल देश की सभी राजधनियों में बने इस दिशा में प्रयास चल रहा है हमारी इन चीजों का मह प्रदान मंत्री कारकाल में विदेश जाता हूं तो दुनिया के महानुभाओं के लिए कि कुछ न कुछ भेंट सोगात ले जाना होता है मेरा बड़ा अग्रह रहता है कि आप सब साथी जो बनाते हैं उनी चीजों को मैं दुनिया के लोगों को देता हूं उनको प्रसंद तो करते ही हैं जब उनको मैं बताता हूं मेरे फलाने इलाके के फलाने गाओं के लोगों ने बनाई हैं तो बहुत प्रभाविद भी हो जाते हैं साथियों हमारे हैंडलूम सेक्टर के भाई बहनों को डिजीटल इंडिया का भी लाव मिले इसका भी पूरा प्रयास है आप जानते हैं सरकार ने खरीद विक्री के लिए एक पॉर्टल बनाया है गवर्मेंट इमार्केट प्लेस यानी जेम जी इएम जेम पर छोटे से छोटा कारिगर शिल्पी बुनकर अपना सामान सीधे सरकार को बेच सकता है बहुत बड़ी संख्या में बुनकरों ने इसका लाब उठाया है आज हद करगा और हस्त सिल्प से जुड़ी पॉने दो लाग संस्ताएं जेम पॉर्टर से जुड़ी हुई है साथियों हमारी सरकार अपने बुनकरों को दुनिया का बड़ा बाजार उपलब्द कराने पर भी स्पष्ट रणदिती के साथ काम कर रही है आज दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां भारत के MSMES हमारे बुनकरों कारीगरों किसानों के उत्वादों को दुनिया भर के बाजारों तक ले जाने के लिए आगे आ रही है मेरी ऐसी अनेक कंपनियों के नित्रुत्व से सीधी चर्चा हुई है दुनिया भर में इनके बड़े-बड़े स्टॉर से रिटेल सप्लाई चेन है बड़े-बड़े मॉल्स हैं दुकाने हैं ऑन-लाइन की दुनिया में भी इनका सामर्द बहुत बड़ा है ऐसी कंपनियों ने अब भारत के स्थानिये उत्पादों को विदेश के कौने-कौने में ले जाने का संकल्प लिया है हमारे मिलेट्स जिसको हम अब स्री अन्न के रूप में पहचानते हैं यह स्री अन्न हो हमारे हैंडलूम के प्रोड़क्स हो अब यह बड़ी इंटरनेशनल कंपनिया उन्हें दुनिया भर के बैजारों में लेके जाएगी यानि प्रोड़क्ट भारत का होगा भारत में बना होगा भारत के लोगों के पसिने की उसमें महख होगी और सप्लाइज चेन इन मल्टी डेशनल कंपनियों की इस्तमाल होगी और इसका भी बहुत बड़ा फाइदा हमारे देश के इस खेत्र से जुड़े हुए हर छोटे व्यक्ति को मिलने वाला है साथियों सरकार के इन प्रयासों के बीश आज मैं टेक्स्ट्राइल इंडुस्री और फैशन जगत के साथियों से भी एक बात कहूंगा आज जब हम दुनिया की टॉप थ्री एकॉनोमिज में आने के लिए कदम बढ़ा चुके हैं तब हमें अपनी सोच और काम का दाइरा भी बढ़ाना होगा हम अपने हैंड लूम अपने खादी अपने टेक्स्ट्राइल सेक्टर को वर्ल्ड चेंपियन बनाना चाहते हैं इसके लिए सबका प्रयास ज़रूरी है समीको तो यह इंडस्टर सबको एक निष्ट करने हो गया मैं भारत के मुनकरों के स्कील को स्केल से जोड़िये अब भारत के मुंकरों की स्कील को टक्रोलोजी से जोड़िये आज हम भारत में एक नियो मिल्ल क्रास का उदय होता देख रहे हैं हर प्रोड़क के लिए एक बहुत बड़ा युआ कंजुबर वर्ग भारत में बन रहा है इसलिए इन कंपणियों का विदाई तो है कि वो स्थानिय सप्लाइचेन को ससक्त करें उस पर इन्वेस्ट करें बाहर बना बनाया उपलब्द है तो उसे इंपोर्ट करो यह अप्रोच आज जब हम मातमा गांदी के कामों का स्मरन करते हुए बैटे हैं तो पहर से एक बार मन को हिलाना होगा मन को संकल्पित करना होगा कि बाहर से लाला करके गुजारा करना यह रास्ता उचित नहीं है इस सेक्टर के महारती यह बहाने नहीं बढ़ा सकते कि इतनी जल्दी कैसे होगा इतनी तेजी से लोकल सप्लाई चेन कैसे त्यार होगी हमें भविश में लाब लेना है तो है लोकल सप्लाई चेन पर निवेश करना ही होगा यही विख्षीद भारत के निर्मान का रास्ता है और यही रास्ता विख्षीद भारत के हमारे सपने को पूरा करेगा फाइव ट्रिलियन एकोनामी के सपने को पूरा करेगा दुनिया के पहले तीन में भारत को जगा दिलाने का सपना पूरा होके रहेगा और भावात्मक पहलू के और देखें तो इसी रास्ते पर चलकर अपने स्वधंत्रता सेनाग्यों के सपने को पूरा कर पाएंगे स्वधेशी के सपने को साकार कर पाएंगे सात्यों और मैं साम मामता हूं जो स्वाभिमानी होगा जिसको स्वभ पर अभिमान होगा स्वधेश पर अभिमान होगा उसके लिए खादी वस्त्र है लेकिन साथ साथ जो आत्मनिर्भर भारत के सपने बुनता है जो मेकिन इंडिया को बल देता है उसके लिए यह खादी सिर्फ वस्त्र नहीं अस्त्र भी है और सस्त्र भी है साथ्यों आज से एक दिन बाद ही नव अगस्त है अगर आज का दिन स्वधेशी अंदोलन से जुड़ा है तो नव अगस्त की तारीक भारत के सबसे बड़े आंदोलनों की साक्षी रही है नव अगस्त को ही पुझ्य बापु के नेत्रुत में ट्वीट इंडिया मूमेंट यानी इंडिया छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था पुझ्य बापु ने अंग्रेजों को साफ साफ कह दिया था ट्वीट इंडिया इसके कुछी समय बाद देश में एसा एक जागरण का महोल बन गया एक चेतना जग गई आखिर कर अंग्रेजों को इंडिया छोड़ना ही पड़ा था आज हमें पुझ्य बापु के आशिरवात से उसी इच्छा सक्ति को समय की माग है हमें आगे बढ़ाना ही है जो मंत्र अंग्रेजों को खदेड सकता था वो मंत्र हमारे हां भी ऐसे तत्मों को खदेड़ने का कारण बन सकता है आज हमारे सामने विख्षीद भारत निर्वान का स्वपन है संकल्प है इस संकल्पे सामने कुछ बुराईयां रोड़ा बनी हुई है इसलिए आज भारत एक सूर में इन बुराईयों को कह रहा है क्विटिनिया आज भारत कह रहा है करप्षन क्विट इंडिया यानि ब्रस्टाजार इंडिया छोड़ों आज भारत कह रहा है डाइनेस्ट्री क्विट इंडिया यानि परिवारवार्थ इंडिया छोड़ों आज भारत कह रहा है एपीजमेंट क्विच इंडिया यानि तुष्टी करन इंडिया छोड़ो इंडिया में समाई ये बुराईयां देश के लिए बहुत बड़ा खत्रा है देश के लिए बहुत बड़ी चुनोती भी है मुझे विश्वास है हम सभी अपने प्रयास से इन बुराईयों को समाप्त करेंगे परास्त करेंगे और फिर भारत की विजए होगी देश की विजए होगी हर देश वासी की विजए होगी साथियों 15 अगस हर गर तिरंगा और यहां तो मुझे आज उन पहनों से भी मिलने का मोका मिला जो देश में तिरंगा द्वज बनाने की काम में सालों से लगे हुए है उनसे भी मुझे नमस्तर करने का बात्चीद करने का मोका मिला हमें इस 15 अगस को भी पिछली बार के तरह और आने वाले हर वर्ष हर गर तिरंगा इस बात को आगे ले जाना है और जब चट पे तरंगा लहराता है न तो सिर्व चट पे भी नहीं लहराता है मन में भी लहराता है एक बार फिर आप सभी को नेशनल हैंडूम डे की बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद अपकी उत्पिर को देता है